हाई फ्रेंड्स कालरात यूट्यूब के तरब से सब के पास एक मेल आया है कि यूट्यूब का जो टार्मस ऑब सर्वीस है उसमें कुछ चेंजे हो रहा है तो ये मेल देख कर बहुत सरे लोग ढर गया है ये टार्मस ऑब सर्वीस क्या है क्या क्या Changes हुआ है मैं आपको बता रहा हूँ कि इसमें डरने वाली कोई बात नहीं है, क्योंकि जो तीन चेंजस हुआ है, उसमें से दो चेंजस पहले से ही था, लेकिन उस पे आप ज़्यादा फोकस किया जाएगा, और जो तीस्रा चेंजस है, वो निया है, तो मैं आपको एक बार बता देता ह कि वो changes क्या है आप एक बार सुन लिजे और आपको पता लग जाएगा कि यह changes पहले से ही मौझुद था तो मैं एक बार आपको पर के सुना देता हूँ और मैं आपको समझा भी दूंगा कि यह जो terms of service है यह क्या है पहला जो terms of service है वो है facial recognition restrictions the terms of service already state that you cannot collect any information that might identify a person without their permission while this has always included facial recognition information the new terms make it explicitly clear तो इसका मतलब है आप कोई भी person का video या फिर photo उसके permission के वगर आप आपने YouTube channel पे use नहीं कर सकते तो आपको community guidelines strike पर सकता है अगर वो बंदा community guidelines strike भेजता है तो अगर उनको पता नहीं चलता तो आपके पास यह community guidelines strike नहीं भी आ सकता तो आप देख लिजिए अगर आपको किसी का video या फिर photo यूज करना है तो उससे आप पहले पढ़निसान ले लिजिए उसके बाद आपने video पे use किजिए तो यह जो terms है यह पहले से मौजुद था लेकिन इस पे आप ज्यादा focus किया जाएगा YouTube's right to monetize YouTube has the right to monetize all content on the platform and ads may appear on videos from channels not in the YouTube partner program यह भी पहले से था इसका मतलब है YouTube के पास right है कि वो आपका किसी भी वीडियो पर add चला है मतलब आपका चैनल अगर monetize नहीं हुआ तो भी YouTube एड चला सकता है माल लीजिए आपके चैनल को उपर 1000 सब्सक्राइब नहीं हुआ भी तक और 4000 घंटे का जो watch time है वो भी complete नहीं हुआ लेकिन आपका एक वीडियो पे बहुत सारा यूट्यूब को लगता है कि इस वीडियो को पर अभी add चला सकते हैं तो यूट्यूब वो कर सकता है लेकिन उसका एक भी पैसा आपको नहीं मिला थार्ड जो टाम्स है यह आप एक पर सुन लीजिए रोयल into payments and tax withholding for creators entitled to revenue payments, such payments will be treated as royalties from a US tax perspective and Google will withhold taxes when required by law मतलब जो लोग अभी तक tax information नहीं भड़ा है वो लोग 31st में से पहले tax information भड़ दीजिए क्योंकि 31st में जो है वो last date है और ये जो tax है US के हिसाथ से कटा जाएगा और उसके बाद आपको pay किया जाएगा तो आपके पास अभी खली 10 या 11 दिन का टाइम है तो आप वो tax information भड़ दीजिए और जितना भी times of service मैंने अभी पड़ा है मतलब YouTube की तरफ से mail आया है ये fast June से हमारे यहाँ पर लागू हो जाएगा अल्रेडी ये times of service जो है US में 2020 में लागू हो गया है लेकिन हमारे इंडिया में ये अभी तक लागू नहीं हुआ ये जो times of conditions है fast June से YouTube पर लागू हो जाएगा तो ये था YouTube की तरफ से निया times of condition तो डरने वाली कोई बात नहीं है पुराना दो तो पुराना ही है और एक जो है निया हुआ है तो आशा करते हों कि आप समझ गए होंगे ये जो times of service है वो क्या है मैं इस चैनल के उपर बहुत सारे tips और tricks लेके आता हूँ और बहुत सारे information लेके आता हूँ अगर आपको लगत है कि ये चैनल काम का है तो आप प्लीज इसको सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बेल आइकोन दवा दीजिए ताकि आने बाले जो वीडियो है उसका आपडेट आपको मिलता रहे है थैंक्यू फॉर वाचिंग